पितृ देवता हमारे कुल के देवता होते हैं। ये पितृ देवता वे इंसान होते हैं जिनकी अच्छी आत्मा होती है और वो मरने के बाद पितृ के रूप में आ जाते हैं और वो पितृ देवता बन जाते हैं, जो कि हमारे घर पर मेहर बरसाते रहते हैं और हमें खुशी का आनंद देते रहते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हम दुखी भी हो जाते हैं किसी कारणवश, तो भी हमारी वो रक्षा करते हैं और हमें पितृ देवता किसी न किसी रूप में दिखाई देते रहते हैं और हमें पता भी चल जाता है कि कुछ ना कुछ है जो हमारे साथ में है। कभी-कभी क्या होता है कि हम चलते रहते हैं और हमें ऐसा लगता है जैसे हमारे पीछे से कोई आ रहा हो, तो समझ लेना कि हमारे आसपास हमारे पितृ देवता हैं, वो हमें देख रहे हैं और वो हमारे साथ-साथ चल रहे हैं ताकि हम पर कोई कष्ट ना आए और हम कोई गलत रास्ता ना चुने। पितृ देवता होते हैं वो हमारे खुशी के रूप में खुशी के रूप में साथ रहते हैं, वो कभी हमारा बुरा नहीं होने देते। अचानक महिलाएँ क्या करती हैं कि वो रसोई में काम करती रहती हैं और बर्तन गिर जाते हैं, ये भी एक सूचना का प्रतीक है। अगर किसी महिला के साथ ऐसा होता है तो उसको समझ लेना चाहिए कि उस घर में पितृ है जो कि बर्तनों के जरिए उसको कुछ बताना चाहता है और इससे उसको आभास हो जाता है कि हमारे पितृ देवता हमें कुछ कहना चाहते हैं। इसलिए पितृ देवता हमारे हमेशा साथ रहते हैं और वो हमें देखते रहते हैं। कभी-कभी ऐसा लगता है कि हमारे साथ-साथ कोई चल रहा है या हमारा कोई साथ दे रहा है, तो वो कोई और नहीं, हमारे ही घर के पितृ देवता होते हैं।